आज मैं आप लोग को लेकर चल रहा हूं बाग फाटा जो कंचनपूर डिस्टिक नेपाल में स्थित है तो बहुत चलिए मेरे साथ एंजोई कीजिए आज के ब्लॉग में और हाँ प्लीज मेरा 4000 घंटे जो वाच आवर होता है यूट्यूब का वो पूरा होने वाल है करीब ही हूं तो प्लीज यार आप लोग सपोर्ट कीजिए सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और जादा से सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियो को देखिए बाग फाटा शुरू हो चुका है बाग फाटा जो गाउं है ये शुगला फाटा जो जंगल है उसके पास में बसा हुआ है और सुन्दरता की अगर बात करूँ तो नेपाल हमेशा से हरा भरा सबी जगे लगबख देखने को मिलेगा और इस तरफ की बात करूँ तो रोड पकी रोड कच्ची रोड सड़क सबी जगे है खेती बाड़ी बहुत ज़ादा है शेत्रफल में बागफाटा बहुत बड़ा है लेकिन लोगों के घरे हां कम है बादा है मॉसम बदल चुक है गर्मी, धुबहलकी से लग रही है लेकिन वो गर्मी लग नहीं दिये ठंडे का मौसम आज चुक है और बहुत बढ़िया लग रहा है और आज तो ऐसा ऐसा हो रहा है मैं बाग भाटा आया हूँ जंगल की किनारे किनारी ये गाहों बसा हुए नेपाल में तो ऐसा लग रहे की होता है निशाश लगना जैसा निशाश यानि की याद आना किसी की ये मौसम होता है एक गर्मी का मौसम जाना और ठंडे का मौसम जब आना होता है उस टाइम पे होता है बहुती फॉस्कलास बहुती बढ़िया मौसम लग रहा है अचका बागफाटा में लोगों ने तिल की खेटी बहुत ज़ादा कर रहा है मैकसिम लोगों के जो खेट है ना वहाँ तिल उगा हुआ तिल के पौधे आपको नज़र आगी ये सभी के सभी ये तिल के पौधे आपके बच्चे स्कूल के लिए ज़ा रहे है और गाओं घरों में लोग खेटी बाड़ी में मैकसिमम बीजी रहते हैं कोई खाली नहीं रहते हैं अब मैं पहुँचा नदी की किनार के तरफ नदे की इस तरफ बात फाटा गाओं है और सामने वाला शुगला फाटा को जो जंगल है न वो है के बने या ज़ाओं घरों की जो लाइफ होते न ऐसे होती खेट खलियान पेड़ पॉंदे फल फ्रूट कुछ जिगे कच्चे रास्ते कुछ जिगे पक्के रास्ते बागफाटा जो गाओं है न यहां हाथी शेर तेंदू आने का डर होता है क्योंकि जंगल पास में है सो गाइस आज का जो बागफाटा वाला टूर था न मैंने कंप्लीटली कर लिया और आज का टूर कैसा लगा कमिट करके जरूर था यह बाकी नेक्स डे अधर टूर पर आप लोग को लेके चलूंगा आज के लिए इतना ही बाकी वोल मीट यो नेक्स वीडियो तब तक के ल और अग नेन काच आग था करत का चूर प्यू ने नेक्स झीड बाकी जो शरूर कि अैज कि कि एं